नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Simple Chane ki sabji। हमें भीगे हुए चने चाहिए थोड़े से, चार पांच हरी मिर्च बारीक कटे हुए, दो प्याज चाहिए बारीक कटे हुए, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट चाहिए, तीन चार चम्मच सरसों का तेल चाहिए, स्वाद अनुसार नमक चाहिए, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच गोल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, थोड़े से गरम मसाला और एक तेज़ पत्ते चाहिए। सबसे पहले फ्रेंड्स हम चने को उबाल लेंगे। चना भीगा हुआ तो चना है अपने पास। चने को हम एक गिलास पानी डाल के उबाल लेंगे। दो सीटी आने तक उबालेंगे चने को। चलिए फ्रेंड्स मैंने गैस ऑन कर लिया। हम कुकर को रख देंगे। दो सीटी आने तक उबाल उबालेंगे इसे, चने को। दो सीटी आने तक उबालना है आपको। दो सीटी लग गया है, हम यहाँ गैस ऑफ कर देंगे। चलिए फ्रेंड्स हमने यहाँ नॉर्मल कढ़ाई लिया है। चार चम्मच हम सरसों का तेल लेंगे। आप देख सकते हैं तेल हमारा गर्म हो रहा है। हम तेज़पत्ते डालेंगे और इसमें गरम मसाला डालेंगे। जो थोड़ा सा हमने लिए थे गरम मसाला, बड़ी इलायची, वो डालेंगे। पाँच से दस सेकेंड भून लेंगे। इसमें हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इसे पाँच से दस सेकेंड भूनेंगे, इसका कच्चापन दूर कर लेंगे। चलिए फ्रेंड्स हम बारीक कटा हुआ प्याज भी ले लेते हैं। इसे हम भूनेंगे, दो तीन मिनट भूनेंगे जब तक ये प्याज ना भून जाए। चलिए फ्रेंड्स दो मिनट हो गए, देखते हैं हमारा प्याज कितना पका है। देखिए फ्रेंड्स हमारा आधा प्याज पक गया, आधी और भूननी है प्याज को। देखते हैं फ्रेंड्स हमारा चना कितना उबला है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इसको दबा के कितना पका है हमारा चना। देखिए फ्रेंड्स चना हमारा अच्छे से उबल गया है। आप देख सकते हैं कैसे अच्छे से मैश हो रहे हैं चने। हम पानी अलग कर लेंगे चने से। चलिए फ्रेंड्स प्याज भून चुका है हमारा। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट हमने ऐड कर लिया। इसे पाँच से दस सेकंड भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए।
इसमें हमने लाल मिर्च ऐड कर दिया। ये जीरा पाउडर, गोल मिर्च पाउडर एक एक चौथाई चम्मच हमने लिया था, इसे हम ऐड कर देंगे। ये आधी चम्मच हल्दी पाउडर हमने ऐड कर लिया। ये धनिया पाउडर आधी चम्मच हमने ऐड कर लिया। इसे भूनेंगे। फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा पानी लेंगे, आधा कप पानी लेंगे इसमें, ताकि मसाला हमारा अच्छे से पक जाए। इसमें हम चने के अकॉर्डिंग ही नमक लेंगे। हमने नमक ऐड कर दिया। इसे भूनेंगे अच्छे से। इसे हम ढक देंगे। ढक के एक दो मिनट भूनेंगे इसे। एक मिनट हो गया, देखते हैं हमारा मसाला कितना पके हैं। देखिए फ्रेंड्स, मसाले अच्छे से पक रहे हैं। मसाले हमारे भून चुके हैं। अब हम उबले हुए चने इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, इसे दो मिनट ढक के हम भूनेंगे लो फ्लेम पे। चलिए फ्रेंड्स, एक से डेढ़ मिनट हो गया, देखते हैं हमारे चने कितने पके हैं। चने में मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम यहाँ गैस ऑफ कर देंगे। चलिए फ्रेंड्स, हम आपको इसमें से भुने हुए सब्जी में से अलग कर देंगे। यहाँ गैस हम ऑफ कर देंगे। भुनी हुई सब्जी में से हम चने आधी सब्जी अलग कर देंगे, भुने हुए चने निकाल देंगे, आधी आधी में ही पानी डालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ हम दो प्रकार की सब्जी बना रहे हैं, एक सूखी सूखी चना और एक ग्रेवी वाली चना। हमने आधी चने अलग कर दिए सब्जी, आधे में हमने पानी आधे गिलास मिला दिया है, आप देख सकते हैं। तो क्या होगा, हमारी सब्जी दो हो जाएगी, एक सूखी सब्जी एक गीली सब्जी। इसे हम दो मिनट पकाएंगे ढक के। फ्रेंड्स, दो मिनट हो गए हैं, देखते हैं हमारी सब्जी पक गई है अच्छे से सब्जी।
यहाँ हम गैस ऑफ कर देंगे। ये ग्रेवी वाली सब्जी तैयार हो गई चने की। देखिए फ्रेंड्स, हमने जो अलग किया था चना सूखी सब्जी, चने की अलग अलग सूखी सब्जी और एक ग्रेवी वाली सब्जी, दो सब्जी तैयार हो गई आपकी। देखिए कितनी टेस्टी दिख रही है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।